साथियों, जय भीम, जय संविधान। कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। साथियों, इस वक्त की एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है। आप लोग को बताना चाहता हूं कि हाथरस के अंदर जिस तरीके से वो घटना हुई थी और घटना होने के बाद अब जो है वो जो चारों आरोपी थे उनके परिवार वालों के मतलब अंदर अब एक तरीके से मातम छाया हुआ है और वो लोग जो है वो डरे हुए हैं। आपको बताना चाहता हूं क्योंकि आपको बता दूं कि उस गांव में उस उन Aaropiyo को बचाने के लिए पंचायत तक की गई और आपको बता दूं बहुत तमाम चीज़ें अब उनको बचाने के लिए किया गया। और आपको बता दूं कि वो लोग किसी भी हद तक गुजर सकते हैं उनको बचाने के लिए, क्योंकि आपको बता दूं कि जिस तरीके से एक निर्भया कांड हुआ था तो जो वकील थी उसकी, जिसको निर्भया के जो केस को लड़ी थी जो वकील, वही के वही वकील जो है वो मनीषा का भी वही कर रही हैं, वो केस जो है वही लड़ रही हैं। तो आपको बता दूं कि इस तरीके से जिस तरीके से मतलब वो किया गया था इस तरीके से एकदम सेम है। लेकिन आपको बता दूं कि जो आरोपी हैं उनके साथ बहुत लोग हैं उनको बचाने के लिए। लेकिन आप ये एक बात और दूसरी बात यह है कि जो पीड़िता है उसको बचाने, उसको न्याय दिलाने के लिए बहुत कम लोग हैं। अब आपको बता दूं कि जब निर्भया कांड हुआ था तो सिर्फ निर्भया बताया गया था, ये बताया गया कि भारत की बेटी के साथ बलात्कार हुआ। लेकिन जब मनीषा के साथ इस तरीके से दुष्कर्म किया गया तो ये बताया गया था कि मनीषा वाल्मीकि है, मतलब उसके साथ, उसके नाम के साथ उसके कास्ट को भी जोड़ दिया गया था। तो मैं अपने बहुजन समाज के लोगों से कहना चाहूँगा कि प्लीज़ आप लोग अपील करें और आवाज़ उठाते रहें। जब तक इस बहन को न्याय नहीं मिलेगा तब तक हम लोग चैन से ना रहें तो बेहतर रहेगा, और जब न्याय मिल जाएगा तो हम लोग चैन से रहें। तो आप सभी को मेरा जय भीम।